हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू आवर यूट्यूब चैनल एमेस नुरिजवत आज मैं आपको एक ऐसे महान हस्ती के बारे में बताने जा रहा हूं जो ना कबली एक बविशे वक्ता थे अर्थात बविश्यों को बताने वाले अपी तो एक सिखसक भी थे डॉक्टर भी थे और वरी फ्रांस के लोग उन्हें देवता मानते थे अब चित्र देखकर उनका नाम तो समझी गए होंगि जी हाँ मैं उस उसक्स की बात कर रहा हूं जिसने अपनी अपने जीवन काल में ही खोशित कर दीती अपने अपने जीवन काल में ही बता जीती ऐसे सक्स जिहां इतिहास में इनका बहुत बढ़ा नाम है और अब तक इन्हें लोग याद गड़ते हैं इनकी जो प्रेडिक्शन है जो है वो लोगों में इतने प्रिश्य धह्म हो जादे इन्होंने बत्मान प्राचिन समय से लेकर होने तक की बीच में बहुत सारी भविस्यवाणी कहीं कुछ भविस्यवाणी इनकी ठीप सीधी भी हुई है और लोग हर एक इंसिडेंट को हर एक घटना को इससे जोड़कर देखते हैं कोरोना वाइरेस मोदी और जो मोदी की प इतना का नाम नहीं लिया परंतु इन्होंने उस माध्यम से अपनी कभीता को माध्यम से बहुत कुछ कह देते थे उन बात्यों को अगर डिकोड करा जाए तो आज के समय में कुछ एक बातों पर फिट बैठती हैं तो लोग इसी तरीके से उनकी कभीताओं का जो संग्रे है है उसमें से पंक्तिया उठाते हैं और उनकी जो है उन्हें डिकोड करते हैं और बताते हैं कि यह जो है उन्होंने जो भविस्यवानी की वह आज की समय में ब्लुकु शटीक बैठ रही है तो दोस्तों देखो आज कोरोना वाइरस का बहुत बड़ा प्रगोप चल रहा है तो उसके तहित भी इनकी कुछ एक भविस्यवानी की वह मैं बताऊँगा उससे पहले आज मैं आपको इनके बारे में की पुरी जो एक सोट दिस्क्रिप्शन देने वाला हूं इनका जन्म कहा हुआ तो आई दोस्तों स्टार करते हैं फ्रेंड्स मैं बात कर रहा हूं नास सब्सक्राइब करते हैं तो इनका बारे में बताता हूं कि इन्हों ने उस समें जब इनका जन्म के बात की कहानी पहले इनका जन्म बतायता हूं मैं आप इनका जन्म होँँँआधा वह तो है चोदा सितंबर और फिप्पीन ज्रूठी अड़ा पंद्रसोट तीन इस्वीद को इनका जन्म होगता शोटे गाँ था सेंट रेमी जो फ्रांस का हितो हुआ थे अहां पर फ्रांस में है उसके बारें बहुत ज़्यादेन और पढ़ा है तो इसमें इनकी अभी रूची विती शुरू से इन्हें वह भी से करने का शुरू से ही सौंख था यह इनकी हो भी थी उसके बाद जो होता है कि यह थे 23 अक्तुवर 1529 याने की तो 1529 में डाक्ट्रेग की उपादी ली और बिश्विट एले में शिक्सक बन गए तो यह उनका जो करेंडी शुरूबात यहां से यह नों ने अपने डाक्ट्रेग उत्पादी लेकर शिक्सक के तोर पर एक जो चिसी साथ थे और साथ सास्थ जो है चिक्रित सब्च्ञान में इन्होंने काफी योगदान दिया है चि सब्सक्राइब यह फिर्फान के लिए तो उसमा को सब्सक्राइब करेंदै खिना अवे इन्होंने सब्सक्राइब कि सब्सक्राइब क्यों श॑ना और समय ध्राजरों के लिए थी ऊप्ने र Prats चुबे थे और इसके साथ साथ अब ये इस वीडियो में आपको सठीक भविष्यवाणी नोट की हैं जो मैं लगती हैं हैं तो यह आपको मैं बताऊंगा इसी वीडियों में तो दोस्तों आप देखते हैं इनके जीवन का अगतिम पड़ा जब यह इन्हें एक बीमारी होई लास्ट में लगपोसित जून की बात है जून 1566 में इन्हें बीमारी होई तो इन्हों ने उस समय एक रोग हुआ था उस के रिख्त में वह जो भी इनके पास ॐक से देना है इसके लिए उने ने विख पहां जूलाइक सप्था आइकोन का देवांद हो गया तो यह महसूर जो भविश्य वक्ता थे इनका निधन 2 जुलाई 156 को हो गया था दोस्तों उसके बाद प्रांस की क्रांटी जो होई 1789 में 1789 में होई तो उस क्रांटी के दो साल बाद 1791 में तीन लोगों ने नाश्य दमस्त की जो कबर को खोद आ गया जिन तीन लोगों दुबारा तो उनकी मृत्ति तुरंद ही हो गई ऐसा एक कुछ मिधक है फ्रांस का मानते हैं लोग जिसकी को इस तरीके से हमारे इंडियम पंदत को पूझा जाता है इसी तरीके समय ने अब भी पूछते हैं दोस्तों इस समय जो है भारत में और विश्व में जो नेरेंडर मोदी और कोरोना वायरेस और मुदी पॉलिसी डोनाल्ड ट्रम की पॉलिसी और चाइना की जो पॉलिसी है इन सब को लेकर बहुत जादा बारतलाग चल रही है एक समय तो इनके विश्व में इनकी पुछ एक जो थियोरीज थी आई भी है इनकी कविताओं में कुछ जिकर है अब यह जो फ्रांस के लोग थे और कुछ बाब की यूके के लोग उन्होंने अपने अपने तरिके से इ सब्सक्ति धियों को उसमें होगा तो इसे लोग अनुमाण लगा लिए इनकी बीच में लोग मानते है यसलिए आज इनका और नासरे नमस का नाम भी है और लोग इनका सम्मान भी करते हैं तो देखे अब क्या हुआ अब उनके दोवारत को लेकर भी कुछ भविसेवानी की गई थी अब भारत की में ने कुछ नोट की है मैं आपको एक एक करके बताता हूं आप इनके बारे में जो भविसेवानी नोट इती हैं वह शट्टीक हुई है देखे सबसे पहली जो है दोस उसके बारे में इन्हों ने नाम ने लिकर है लोगों ने जो बाते हैं जो कविताएं उनकी है उनकी है किस तरीके से जोड़ा वह बताऊंगा आपको और एटलेस्ट जो है अब कोरोना वाइरस चल रहा है इसे जोड़ रहे हैं कि नात्र देमस पहली इस चीज़ को बता कर गए थे कि प्लेग जैसे महामारी फिल्स आएगी तो यह सब है फ्रेंड्स अब मैं आपको बताता हूं किस तरीके से भविष्यावानी करते थे क्या अपनी जो इनके कवितायम में क्या है लिखते थे जिसे कि लोग उनका नुमान लगाते थे तो देखे इंद्रा गांदी के जो संदर्म बात कही गई थी उसमें इन्हें लिखाता कि नि इनके वरको सेम यह जो ठेयोरी है इंद्रकांदी जी फिट होती है लोगों ने लगाया कि यह जो है जो भविस्य की गये थी यह भारत की प्रदान मंतिर थी इंद्रकांदी जी उनके ओपर फिट अब कैसे यह नहीं बात कही थी तो यह जो 1977 के जो आमदानी सुनाब होई थ तो यह एक अनुमान लगा जाता है कि इनोंने साल का सासन किया था तो उसमय इनके रख्थो और। तो यह रखा कर दूसरा है अब राजिव गांशी की मुरत्यू का संकेटि भी दिये था इसके में बताता हूं कैसे वेज़ें हैं जो उन्होंने कहा था कि राजा के से कुत्तम बायुचालक अपना पेशा छोड़कर देश के सर्वोज सिकर पर आशीन हो जाएगा और साथ वर्षों तक ख्याती प्राथ करने के पचात उसका ऐसा अंत होगा जो रोंगते खड़कर देख यह उनके एक जो कविता का संग्रह ह तो इसका लोग जोड़ते हैं राजीब गांदी की मृत्यूसे तरीक्या से हुई थी जो अपनी माताजी की सहता करने तो राजनीती में आये थी तो उस समय जो है सडेंत करके उनको मार दे गया था और बहुत है जादे है बहुत है बरबरता सा मार गया था एक स्थी जो बं बांद के अपने पास माईते रोनों फार लेता उससे ग्यों है बहुत बुड़ी उनकी होई थी तो बिल्कुल ऐसा ही उन्सा नुमान लगाता है कि राजिम गान्दी के बारे में भी इन्होंने पहले संकेत देदी ते अब आते हैं जो तक्सिला अब जी तीसरा पॉइंट है तक्सिला वाला इसमें यह 1193 के आसपास की बात है बक्तियार की जी ने जो तक्सिला उन्हालें दब इस विद्याले कि उन्हों सरे इस इन्वेस्टी थी उन्हाग लगाजी उनकी लाइवरी खतम कर दी तो उसके संदर पर उसनों नहीं कहा था कि एक ऐसा समाह आएगा जब बेपरी लोग जैनि की जो पिना पड़े लोग अनपड़े लोग ईन्हें पड़े लोग पढ़े णिखे की सब्द Ultra को तवह कर देंगे यानि की जो लोग को नहीं सब्द्धा बनाई थी पढ़हे तो उसे द्वस्त कर देंगे और फूक डालेंगे ऐसा दुल्लब ग्यान नष्ट कर दिया जाएगा जिसका रिकांस भाग वापस नहीं आप सकता और वह बात बिल्कु सकती है उस समय के जो दुल्लब ग्रंथ थे जो उस उनिवस्टी में तक्षिला उनिवस्टी में थे वह पतक यह नहीं पता तो लोग अब तक इस बात को नहीं बात सकते हैं क्योंकि वह जन दीलिए नहीं तो यह कई सारे इनोंने जो मुस्लिम आकरान ताओ ने जो अखंड भारत के आदे हिस्व में हिंदू के बहुत सब्यताओं को लगबंग नश्टी कर दिया था तो यह सब यह बहुत भिक्सों का बनावा उनिवस्टी थी और यह नश्ट कर देगी तो यह भी इसमा जिकर करा गया ते द्धर्म चांद पर निर्वर लेने वाले मुकाबलों के जो चांद पर निर्वर लेने रहने वाले लोग हैं उनके मुकाबले तेजी से पनपेगा और उसे बहबीत कर देंगे यह इस तरीके के एक उन्हों च्छोटा सा क्यूट यह था आप इसमें जो लोग अनुमाल पताते हैं लोग और बोलते हैं कि जो भविस्यमाणी थी वो ठीक है और जो हिंदु धर्म के उख्थान की बात उन्होंने की थी अब कितनी समय सच्चाई है क्या है यह तो मैं देखो नहीं कह सकता यह लोगों के अपनी किद्वन्तियां है लोगों द्वारा जो उनकी जो आप से बता रहा हूं कि जो भी उन्होंने भविस्यमाणी की है वह साड़ का कि रुए हैं बट उन्होंने डारेक्टली कुछ नहीं लिखा कि कहां क्या होने वाला किसी चीज का अपने नाम नी लिखा नहीं पता था बश्यमाणी क्या है अपनी स्टोरी में यानि कि जितनी सब्सक्राइब भी थी कि 1945 में दो ऐसे धमाके होंगे जिसका असर काफी लंबे समय तक दुनिया पर रहेगा और दो ऐसे धमाके हुए भी 1945 में अब तक उनका असर भी देखा जा सकता है तो जब पनवान वाम के जो हमले हुए ते जापान में तो उस चीज को इनकी इस भव कुछ भविस्यमानी की है नहीं कि इस पात पर भी कुछ बहुत ज्यादा है छड़ी वी समय बिल्कुत जोलें से टोपिक है लोग अपने अपने तरीके से से पैस कर रहे हैं कि उन्होंने प्लेक तीन बिमारिया बताई थी उसमें से फॉर्ट नंबर पर एपिडेमिक मुझे जो इन्होंने ने वहिस्यमानी की थी उससे जोड़ा जा रहा है तो देखे मैं बताता है प्रवाइर्स की तरीके से इनके जोड़ा जा रहा है और थो नाश्ट्रे मस्ने एक रोल अख प्लेवनिक अपना उन्हों लिखा था सिप्टीन फिप्टीबन मैं यानि कि 15 अपने लिखा था कि यानि कि एक जोड़े दार दूज साल होंगे जैसे कि 2020-2021 इस तरीके से अब 2020 चल रहा है इसे जोड़ा जा सकता है और राइसे एक विए एक रानी का उदे होगा और रानी को ने तो पता नहीं और काम प्रोम धीश्ट गर्डिश होगा तो परीश चाना चांब प्लेग और कितरने उसे प्लेग को सब्सक्राइब ने फाहले जाएता उस प्रभावाव यूज्ट जोड़कर देखा जा रहा है और वह इंदावर्ड यानिका प्र पुर्स बाघ्री ना बर्ड को यह संसार को यह नश्ट कर देगा परवाद कर देगा आप साब देख रहे हैं तो कोरोन वाइस पर यह सटीक भविष्यमाणी इनकी थी तो यह कई न कैसी दोती दीख रही है और नाश्य देश्म के बारे में जितना कहा जाए बहुत कम है क्योंकि बहुत बड़ी अ चार चार लाइन के और इनकी कविताओ अधार पर लोग लगा लेते थे कि यह कहां की है जोड़ लेते जिसे और भी से इसनों फ्रेंस के रिवोलिशन हुआ नैपॉलियन का हुआ बहुत सब इनकी भविष्यमाणी थी और नाश्य देमस के बारे में और अधिक जानने के ल उसके सब्सक्राइब कर सकते हैं तो इनका पूरी पायगर आपको मिल जाएगी तो दोस्तों आप उसकी वीदियो आपको हमें कैसी लगी कमेंट बॉक्स मा इस से बताएं और वीडियो का लाइक करें श्यूप करें दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूं इस तरीकी की रो कि वीडियो समझ समय पर लागते रहते हैं हमारे इस चैनल में जो प्लैलिस्ट बनीवी है आप अपने लोग चोभी वीडियो देव बचाते हैं चाहे कम्पुटर से रिलेटेड या जो बर्तमान में सब्सक्राइब या आप जी के गए हैं या रिक्रिमेंट से संब्सक्राइ के लिए मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं अगर आपको लगता है कि यहां इसमें तोटी हो सकता है मैं इस पीच में तोटी कर रहा हूं तो आपने कमेंट को बताता हैं जिस्ते की मैं अपना सुदार करता हूं लोग दोस्तों वीडियो को अंद तक देखने लिए बहुत- झाल